अर्व दोस्तों कैसे हैं तो आज मैं एक और वीडियो के साथ एक और आर्टिकल के साथ तो जल्दी से वीडियो स्टाट करते हैं तो आज हमने बनाई है एक सॉक्स सॉक्स होती है जुराब तो आज हमने एक तरह की सॉक्स बनाई है इसको बोलते हैं राइफल सॉक्स तो इसमें rifle के cartridges आते हैं अगर आपके पास 30.06 rifle है और 315 rifle है सिर्फ दोनों तरह की rifle के लिए है 0.2 के लिए नहीं है अगर आपके पास 30.06 rifle है या 0.30 है या फिर आपके पास 315 rifle है तो उसके लिए perfect है होता क्या था? पहले कुछ इस तरह के बट्शु आते थे ये बट्शु आज कि रैफिल में अच्छे लगते बार बबर की गण में लगते थे कभी तो 30 r caus और तीनसो पंदरा में इस तरह के बट्शु जब लगाते हैं तो यह अच्छेने लगते क्योंकि बहुत महयंगी rifle होती है इस तरह कि यह वाली items अब नहीं चलती है time खत्म हो चुका तो यह items अब खत्म हो चुकी है यह अच्छी नहीं लगती है अक्श्रियुमें तो उसके लिए हमने इसको replace करके ऐसा बनाया अगर आबकी rifle हमने यहाँ पे ऐसे नहीं यूस करते हैं यह एक air weapon है एर gun है उसकी बट पे हम आपको लगा कर डेमो दे रहे हैं तो ये जो है एक लकडी का stock है उसके हम आपको सर्फ डेमो दे रहे हैं कि अगर आपकी rifle है तो आपकी राइफल पे कैसा लगे का तो 30.06 बड़ी ही शांदा राइफल है 315 अच्छी राइफल है उसके लिए हमने बनाया है यह सॉक्स है बहुत ही fine quality की elasticity है इसमें तो यह जो सॉक्स है यह निकल जाती है जब इसको डालना होता है तो इसको खोल कर पूरा ऐसे डालना पड़ता है इसमें आप अपने राइफल के काटेजिस डाल सकते हैं बहुत सारे मेरे दोस्त हैं ऐसे बट्सू नहीं लगाना चाहते हैं जीव से लगते हैं उसकी खराब नहीं करना चाहते हैं अगर आपको इस तरह का पैटन पर लगाना पड़ेगा देखिए यह एक में फार्मला बताता हूं आपका जो 32 का वेपन होता है यह पैंस स्वोर की गोली का साइज होता है एक पैंसिल बट कोई भी राइफल जो होती है उसका काटेज थोड़ा सा मोटा होता है 315 की हो या 30.06 की हो उसका पैन के साइज से मटाई पता लग जाती है तो इस तरह अगर आप डालेंगे तो इस तरह से काटेज आपका परफेक्ट आए आपकी पसंद की चीज पहुंचाना यह देखे इस तरह मालेजी काटेज है 30.06 के काटेजिस आप इस तरह से लगा सकते हैं तो आपके काटेजिस इस तरह से बिल्कुल परफेक्ट फिट होने वाले हैं मोटे से मोटा कोई और रैफल भी है आपके पास समान लेजिए कोई और बहुत सारे राइफल आती है जिनका शेल जो है मोटा है यह पैन देखिए कितना फर्क है इससे मैं कंपेर करके दिखा दो तो अगर आपके पास कोई काटे जैसा है जो बहुत मोटा है तो वह भी आप इसमें डाल सकते हैं बिलकुल परफेक्ट आने व देख रहा है यह आपको शोल्डर पर लगाना है कुछ भी लगाना है तो इसकी काटेज यहां लगे हमें बहुत ग्रेस आने वाली है इसकी इतनी अच्छी है कि यह नहीं है कि आप काटेज डालेंगे और गर जाएगा यह हमारी रिस्पोंसिबिलिटी है तो ऐसा नहीं कि क मतलर कि 400 रупे में हम आपको हुम डिलिवर करने वाले हैं घर पर सबक्वेंड श्यूब्न और वहांस यह सर्फ जरौ है पास थांती मयूट कि राईफल कर रख है फ़ार्प्रोंव और दोनों बोर-विया जो मोटा है जिसकी शेल मोटा होता है वो भी इसमें परफेक्ट आने वाला है बहुत खुब सरुत लगती है यह बैटन अब खतम हो चुके हैं इसके भी रिप्लेस्मेंट में हम बारा बोर का अगली वीडियो में एक लेकर आ रहे हैं लेदर का बनाएंगे वो आपको बताऊंगा तो तो इसा नहीं है कि गंदा मंदा साया कुछ भी है तो बहुत ही सफाई से बनाया है फिनिशिंग से डिजाइन किया गया है इसकी शेप हमने विल्लगि ऐसे नहीं रखी है क्योंकि आगे से जो है वह वह बट स्टॉक पतला होता है पीछे से मोटा होता है उस तरह से ही से डि अगर आपको यह चीज अच्छी लगी हो तब भी बताइए अगर अच्छी नहीं लगेगी तब भी आपने मुझे बताना है थैंक्यू सो मच्छ लवियू हॉल